आज से 15-18 साल के बच्छों का वेक्सिनेशन शुरू हो चुका है भुपाल में वेक्सिनेशन अभियान का सीम शिवराज ने शुबहरम किया है इस दूरान सीमशिवराज ने बच्चों से मुलाकाद भी की है और कहा कि हमें कोरोना को हराना है और मास्क और सोशल डिस्टेंसि का पालन जरूर करना है यह वाद सियम शिवराज नों आज वेक्सिनेशन के दौरान कही तो लड़ना तो है आतो राए तो दरना नहीं है लड़ना कि लेकिन सयम से होसना खोते हुए अनावसक धीर से बचेंगे कोविड एप्रोप्रियेट बेहवियार का पालन करेंगे देख एक बात मेरे मन में है कि हम आर्थिक गत्विधिया ना रूकें क्योंकि उसे रोजी रोटी बिजनिस ब्यापार सब ठप हो जाता है और एक मेरे बच्चों की पढ़ाई भी ना रुके पढ़ाई चलनी चाहिए ना क्योंकि दो साल हमने ओनलाइन पढ़ाई में भी हमने कौसिस की लेकिन ओनलाइन और स्कूल में आके पढ़ने में अंतर होता है कोविड की तीसरी लहर की आहट है आज पूरे मधक्रेश में 221 पॉजिटिव केस आए है भोपाल में और इंदोर में इंदोर में 110 है भोपाल में 54 है बागी जलों में भी केसिस आ रहे हैं जबलपुर में ग्वालियर में उज्जैन में कोविड की तीसरी लहर तो आ रही है लेकिन हम को बाग 14 से और समझदारी से इसका मुकाबला करना है करना है की नहीं करना और मैं देख रहा हूँ की हमारे भाज़ भानझे भानझी बिलकुल मास्क लगा हुए ये मास्क अभी लगाया या बैसे भी लगा के रखते हो अभी झाल झाल